शेहर में सर्कस आया हुआ है गुल सर्कस शो देखना चाहता है टिकेट तीन रुपै की है चलो देखते हैं गुल के गुललक में कितने पैसे हैं चलो सिक्के गिनते हैं उसके पास 50 पैसे के 4 सिक्के है और 25 पैसे के 5 सिक्के है चलो 50 पैसे के 4 सिक्कों को जोड़े 50 पैसे प्लस 50 पैसे प्लस 50 पैसे प्लस 50 पैसे मिला कर हुए 200 पैसे तो 50 पैसे के 4 सिक्कों का मतलब हुआ 200 पैसे अब 25 पैसे के 5 सिक्कों को जोड़ो 25 पैसे प्लस 25 पैसे प्लस 25 पैसे प्लस 25 पैसे मिला कर हुए 125 पैसे तो 25 पैसे के 5 सिक्कों का मतलब हुआ 125 पैसे गुल के पास 200 पैसे और 125 पैसे है जो मिला कर हुए 325 पैसे गुल के पास गुल 325 पैसे है और टिकेट 3 रुपई की है क्या आप गुल को बता सकते हैं कि 325 पैसे कितने रुपईयों के बराबर है चलो पैसों को रुपईयों और पैसों में कनवर्ट करना सीखें पैसों को रुपईयों में कनवर्ट करने के लिए हम पैसों को 100 से डिवाइड यानि भाग करते हैं हम जानते हैं कि 100 पैसे एक रुपई के बराबर है या हम पैसे वाली दी हुई संख्या में दाई और से दो डिजिट बाद एक पॉइंट लगा सकते हैं पॉइंट के बाई और के डिजिट रुपेओं की संख्या बताते हैं और दाई और के डिजिट पैसों की संख्या बताते हैं तो रकम 3 रुपए और 25 पैसे होगी शो की टिकेट 3 रुपए की है क्या 3 रुपए और 25 पैसे गुल को टिकेट खरीदने के लिए काफी होंगे? क्या 4 रुपए और 25 पैसे गुल सबस